असलाम अलेकुम आज मैं आपके साथ मतन यकनी देगी प्लाव की रेसिपी शेयर करने चाहरी हूँ इसकी रेसिपी मैंने पहले भी शेयर की थी यह उससे थोड़ी सी डिफरेंट है तो चलिए रेसिपी स्टार्ट कर लेते हैं इसके लिए मैंने यहाँ पर एक कुकर लिया हुआ है इसमें हम हाफ केजी मटन आड़ कर देंगे यह मैंने वाश करके रख दिया था और इसका पुरा पानी निकाल दिया है और अब इसमें हमें एक मेडियम साइज के अनियर एड़ कर देंगे और यह कुछ गर्मसाले और अदरक और लब स्टन है यह भी हम एड़ कर देंगे इसमें कॉंटिटी मैंने यह आपर मेंशन कर दिया है इसमें पानी आप कर देंगे जितना आपका मटन होगा उसके हिसाब से आप ले लेना और इसे आपको अच्छे से कुप कर लेना है जिब तक मटन अच्छे से सौफ ना हो जाए और इसकी यकनी और मटन को अलग-अलग कर देना है और साथी में मैंने एक टूप रख दिया है इसमें हम ऑईल रख देंगे और तूम मीडियम स्लाइज अनियन दाल देंगे इसमें और इसे हमें ब्राउन होने तक फ्राइ कर लेना है अच्छे से इसमें एक ब्राउन कलर आ जाए आपको लेकिन इसे जलाना नहीं है बना प्लाव का टेस्ट खराब हो जाएगा तो इसमें अभी एक कलर आगया है जो हमें चाहिए था तो अभी इसमें से हम हाफ कॉंटिटी निकाल देंगे अनियन को और हाफ इसे में रख देंगे और इसमें मैंने थोड़ा से पानी एड़ कर दिया है ताकि हमारा प्लाव का कलर भी खराब ना हो और अनियन जले भी ना इसमें अध्रकलसन का पेस एड़ कर देंगे हम और इसमें भी अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे अद्रक लसन और अनियन को अच्छे तरह से मिक्स करने के बद इसमें कुछ गरम मसाले अड़ कर देंगे और इन्हें भी मिक्स कर देंगे साथी में मैंने इसमें तू टमाटर भी अड़ कर दिये इसे बारी चॉप करके दाल दिया है मैंने और इसे जब तक कुप करेंगे जब तक हमारे टमाटर अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए इस तरह से इसे मिक्स करते जाए और अभी हम इसमें दो टेबल स्पूल ग्रीन चिली का पेस दाल देंगे कि इसमें रेड चिली पाउडर नहीं एड होता है तो ग्रीन चिली से ही इसमें जो टीका पान आएगा और इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे है कि सॉल्ट जो है पहले भी हमने यकणी में एड़ किया है तो भी हमें थोड़ा कम सॉल्ट आड़ करना है अपने हिसाब से आप इसमें आड़ कर सकते हो सॉल्ट और मसालों का अच्छी तरह से हम इसमें भून लेंगे और यहाँ पर मैंने हाफ टी स्पून चिली फ्लेक्स एड़ कर दिया है इससे टीज भी बहुत अच्छा आता है और इसे भी मिक्स कर देंगे यह हमारे मसाले अच्छी से बून चुके है अब इसमें हम थोड़ा सा दही डाल देंगे बहुत साथा दही आड़ नहीं करना है क्योंकि हमने टामाडर भी आड़ किया था तो टो 1 boo cup भी आपको इसमें अच्छे से दाही को फेट लेदा है और इसमें एड़ कर देया है और योग स्बझ अच्छी तरह से भूलेंगे यहाँपे मैंने मटन की यक्मी तरह लोजी बीड़ी थी तै तो अब मैं इसमें मटन एड़ कर रही हूँ और इसे थोड़ा सा अच्छे से मसालों के अंदर बून लेंगे क्या हमारे मटन औरेटी कूपते हैं तो हम इसमें बहुत जादा भी नहीं पगाना है इस तरह से हम थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे यहां पर मैंने 500 ग्रैम राइस को विगो के रख दिया था तो यह हम इसमें आड़ कर देंगे और थोड़ा सा स्टर कर देंगे राइस को मसालों के साथ बहुत जादा आपको नहीं करना है स्टर बना यह जो चावल है यह तूट जाते है बहुत ही हलके हाथसा आपको इसमें आड़ करना है यहां पर मैं तीन कप यकनी आड़ कर रही हूँ मैंने यही कप से राइस भी लिया था तो मैंने दो कप राइस लिया था 500 ग्रैम तो मैंने यहाँ पर तीन कप यकनी आड़ कर दिये क्यों हमने चावलों को भिगो के भी रखा था तो हम इसमें पानी उसी के साब से आड़ करना है और इससे अच्छा सा बॉइल आने तक पका लेना है इसमें मैं मिच्चे आड़ कर रही हूँ जब पानी पूरी तरह से ड्राय हो जाए इसमें से यह देखिए ड्राय हो गया है पानी तो हम उपर से वो जो अनियन हमने साइड में रखा तो भूस में आड़ कर देंगे और इसे दम पे रख देंगे मैंने यह अपर फॉइल पेपर का इस्तेमाल किया है आप कोई भी कपड़ा भी रख सकते हो यह देखिए हमारा देगी अकनी पुलाओ रेडी हो गया है फ्रेंस मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट अगर आप मेरी चैनल पे फर्स टाइम आए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना बुलिएगा और साथ ही में लाइक शेर और कॉमेंट भी करना यह देखिए हमारा प्लाओ भी रेडी हो गया है और हमारा मटन भी अच्छे से कूट है यह मैं आपको इसे तोड के बता देती हूँ यह देखिए है और प्लाओ में से बहुत अच्छी कुश्बू भी आ रही है तो उमिद करती हो आपको यह रेसिपी पसंद आई होगी अगर रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना बुलिएगा अलाहाफीज